Welcome, हम इस टुटोरियल के अंदर Photoshop पे एक interesting सा poster बनाना सीखेंगे अगर आप Photoshop सीख रहे हैं और student है या आप business honor है और अपने brand के लिए एक interesting poster बनाना चाहते हैं तो आप इस टुटोरियल को follow करके easily एक interesting सा poster डिजाइन कर सकते हैं जी चैले तो start करते हैं तो सबसे पेल हम हम यह करेंगे हम फाइल पर जाएंगे-टॉपपर बीइस साइक करेंगे और यहाँ पर जाके कोई भी size select कर सकते हैं आप हर्फाय पर यहाँ के website कर सकते है और WA Deutschा चाहत है सबसे बढ terrace हरै sellers फोटो पर जाकर देते हैं इसको हम पोस्टर का नाम दे देते हैं और हम उसके अलावा इसका साइज भी नीच है आपको लिखा रहोगा मिलिमीटर के अंदर हम इसको पॉट्रेट पे ही रखते हैं यह लैंड्सकेप है यह पॉट्रेट है और नीचे इसकी रेजलुशन भी 300 है ठीक है आर आपको यह थी उसफघ आपको जाकर सेवस के सबक्रोर्ट नाम अवर्सकेप हों सबक्रणे में भी Tigů उसके करेंगेद और व्रहत अब फाल्सट प्रों हमया अपने डिस्रिप्ट्फिशन के अंदर को इसलिए डॉश्य नावड कर सकते ही है, मैं से में ड्राइब कर दूँगा एंको फोटोशॉप के अंदर और इंटरिप्रेस करके, बंदार बान इन सबको फोटोशाप पे प्रेस के तो यह अगर आप साइट भी यहां लेयर्स में देखें तो यह आपको सारी जो है वो नजर आएंगी ठीक है हम इसारी अपने फोटोशॉप पे पिक्चर्स को ले आए हैं तो इन पिक्चर्स को में इस्तमाल करेंगे आपको पोस्टर मेकिंग के अंदर तो अच्छा है कि दो अजर नहीं आ लिए तो आप विंडोस पे जाकर लेयर्स को एफ-7 से प्रस करके कीबोर्ड पर या लेयर्स को यहां से ओन आफ करके आउन कर सकते हैं यह हमने डिसक्स भी कि अपने टिटोरियल के अंदर लेयर्स के आप उसको भी जाकर डिटेल में देख सकते हैं तो हम ऐस चोटा कर लेते हैं ठीक है मैंने शिफ्ट भी प्रेस किया है चोटा करते वक्त आप में नोट्रिस किया हो इस शिफ्ट से जोगा कि एक एक एक्वल साइज पे जा लिए इसका साइज डिस्टर्ब नहीं हो जैसी लेंद्ध विट्ट होगी उसी की रेशियो में यह चोटा बढ़ाता है ठीक है मैं मैं शिफ्ट को छोड़ूँगा तो यह साइस इसका खराब हो जागा यह एक एक इंपॉर्ट जीज है जो आपको इस स्टेप में पता होना चाहिए कि इसको मैं सेट कर लेता हूं यहां पर उसके बद मैं इसको चाहूंगा कि मैं इसको सेंटर में करूं ठीक है आप कंट्रोल आर्ट दुबा कर रूलर को भी अन कर सकते हैं यह नहीं रूलर नहीं है अब रूलर है और यहां से आप देख सकते हैं किस तरह सको सेंटर में करूं लेकिन यह थोड़ा सा मुश्किल हो जाए जो टेक्निक हम यूज करते हैं जिसका में चिटोर टीक है और उसके बाद आप इस पिक्चर पे जाहिए फूट पांडा की और यह सेंटर अलाइमेंट का जो ऊपन बटन है इसको प्रेस कीजिए तो यह संटर में अलाइन हो जाएगा अगर आप इसको मिडल करना चाहते हैं तो मिडल का दुबाएंगे तो जम करके मिडल में नहीं कि आप फूट पांडा जो लोग है वो बिडल पे अलाइं है इस इस थॉटमेंट ही ठीक है तो कंट्रोल डि दुबारा करूंगा मैं कर दिसलेक के लिए अब यहां चाहिए भी देखिव सकते हैं ऋपर से करनेके लिए कंट्रोल एह है और डी सलेक्र अलिए कंट्रोल अगर आपको problem है तो आप जो है वो fill all जो है इसी तरह करने हैं यानि कि control D, control A, control C इस तरह के इस लोगो को ठीके तो मैं इनको drag कर की ऊपर ले हूँ अपने इस logo को अब मैं एक नई layer बनाता हूँ और नई layer को नीचे रखता हूँ अस logo के मैं ड्रैकर के drop कर दिया है और मैं color picker से जाकर इसके color picker करता हूँ और फिर मैं bucket पर जाता हूँ और मैं जाकर press करता हूँ तो यह सारे color response ने होगे back layer जो है पूरी पूरी क्या होगी इस color में आँगी आपके बस्ती यह तो color हमने पर किया था उसके logo से चाहाँ आपको यह लियर हैं चोटी नजर आ रही हैं यहाँ अब बढ़ए हो सकते है के बढ़र कईल कीजों किनी यह बड़ी हो जाएंगी ठीक है हम ऐसे करते हैं इसको center में कर देते हैं और हम ऐसे करते हैं और अगर आप को मैं अपने poster को ऊपर नीचे कर रहा हुग तो ऊपर नीचे मैं किस तरह करता हूं अपने इस तरह करता हूं पर अपने यह keyboard पे space को press कर रहा हूं माउस है वो हैंड में चेंज हो जाता है है हैंड का मतलब यह है कि हम इसको टैप कर दकता हूँ है तो है तो यह चेंज हो गया माउस से क्लिक करें और अराम से इसको भूफ करें तो यह बहुत एजी जो है तो सबसे पहले हम ऐसे जाते हैं कि इसको कॉपी करते हैं और देखेंग्वेट होगी है और इसको कंट्रोल की करके इसको हम करते हैं ताकि यह इसी तरह नजर आए जैसे कि मुबाइल की स्क्रीन टिल्टेड है आप जो है आफ कोर्स वैनिशिंग कोई टेक्नीक भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन हम वो किसी और टोरिल में कवर करेंगे वो ज्याता एकुरेट होती है वो आपको हेल्प करती है कि आपकी पिक्चर है वो ऐसी लेग भी हो जैसे कि यह एंगल ठील तो आपको इस तरह ट्रांसफॉर्म भी नहीं कर लेते हैं और हम यहां जाकर इसको ट्रांसफॉर्म कर देते हैं तो हम नहीं कर किया है सबसे पहले ऐसा आप के अंदर है लोगो ठीक है यह नहीं कि इसके अंदर करके इसको ट्रांसफॉर्म करते हैं चोटा करते हैं और फिर उसके बाद इसको एंगल पर कर लेते हैं यहां जाकर इसको एंगल पर सेट कर लेते हैं ताके यह जो हम बिल्कुल इसकी एंगल पर आ जाया है लाग इस और इसकी तरह यहां पर एंगल पर कर लेते हैं इसको औ कर लेते हैं कि यह तरीका जो है आफ कोर्स अ में रिकमेंड नहीं है लेकिन हम जो जो ब्यस्त तरीका है वह वह जो ब्रेंशिंग को इसाथ जैसे मैंने में में अले मैंशन किया अभी हम इस इसको आलाइन करेंगे पैंशिंग पॉइंट से क्या होगा कि आप यह सब स्टैप तो आप लोग आप वो करने नहीं पढ़ेंगे जो हम काया रहे है यहां जाया जायांगे यहां उपर जाएंगे फिल्टर पर वेर्शिंग पॉइंट टेक्चिक को स्थेमाल करेंगे तो यह अलाहीं हो जाये आथ हैं तो अब हम राइज ना इसे कटते हैं सिंपल को फॉलो बगर देते हैं अच्छा इस पिक्चर पर जाते हैं और इसको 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 बीक्लिक कर सकते हैं और यह वह जो टूल है इसको प्लस को दुपाएंगे यह देखेंगे आप जो वाइट एडिया इसको सेलेक्शन के लिए और यहां जाकर हम मास को बटन इसको प्रेस करते हैं और इसकी जो पैसिटी यह इसको बढ़ा देते हैं तो आपको नजर आएगा कि अब जो हमारी लेयर है वह जो वाइट एडिया में मार्क किया तो उसके अंदर अंदर आ रही है यहनि कि साइट पे सब चीज़ें करते हैं यह मास क्लेयर होती है इस पर हम इसी टूरियल में कवर करेंगे इसमें नामनी होता है कि आप पहले मार करें और मार करने के बाद आप मास के बटन को प्रे बात तेट देटेएगए थू जाइए पर हम और चाहां से नामनी होती है उसको में नहीं होगा है तो फकल के म में इसको में करती हूँ लागा हो सब्सक्राइश हो जाए। श्तुर्म क्टीग होगे और का हिस्ता सल का अलोग प्रतो क्लीप कर unrest के इस तरह कर देते हैं कि है हई स्कल Hybrid के अंदर ही हो रहा है सब कुछ observing कर देते हैं और मैंने इस था तो यह मूलत हो गया है अब देखें यह लोगों भी है आगे है हमारा और ये पिक्चर भी आ गई और ये आपका यह निके तो बहुत इसको कर लिए दोड़ा से चोटा भी कर लिए इसको और दोड़ा से इसकी लाइमेंट भी कर लिए अभी हम परफेक्शन नहीं चाहिए इसके अंदर क्यूंकि एक अपके अंदर नजर आ रहा होगा और इतना अ अगर एक्जेक्ट आप करना चाहते हैं तो अफ़को आप कर भी सकते हैं तो उसके आपको पावल्म नहीं होगा ठीक है अगर अब हम इस चुटोरियल में कवर करना चुग कर देते हैं तो टेक्निक तो शाहिए वह आपको शेक्टोरियल बन जाता है काफी बड़ा ठीक है तो हमने कर लिए हमने एप में जो है वो लोगों भी टाल दिया और हमने पिक्चर भी टाल दी हम जो है आप से लगता जैसे कि आप जो है वो फूर्णा की यूज हो लिए इस मोबाइल के अंद ठीक है अब रैसे करते हैं यहां जाते है पैन के अंदर और ब्लैक कलर सेलेक्ट यह ठीक है और इसके थोड़ा सोब बूफ कर देते हैं और यहां पर में तासे पॉर पॉइंट एड़ कर लेते हैं पैन टूल जो है एक और टूल है जो काफी हम इन उसमें होता है सीखने को तो किसी ट्रोरिल में हम इसको डीटेल में देखेंगे राइड ना आप ऐसे करें हैं लाइक दिस और हम मैंसे करते हैं रस्ता बना देते हैं इसको बाद में भी हम चेंज कर सकते हैं रस्ते को वी सिर्व जो है वह तिंग शोब करने के लिए ठीक हो गया और इसको थोड़ा सा राउंड कर देते हैं यहां से थर कर रस्ता बना दिटें हैंगे यहां से रस्ता बाहर निकल रहा है और यह से कुछ छीए बाहर आ रही हो यहांसे ही देखिए डॉर्टिट लाइन आजाएगी है हमारे पस ठीक है और हम यहां जाकर डॉर्टिट लैन को ड्रॉव करते हैं और यह थोड़ा सा इसका साइज जैसको बढ़ा देते हैं पर कलर जैसको दॉबढरा से मैं री सेट करके वाइड कर देता हूँ और यहां जाकर इसको ड बाइक की इमेजर इसको ऊपर ले आते हैं और यहां उपकर इडॉप कर देते हैं SPAWN कर देते हैं और आपर CTRL T करके इसको transform कर देते हैं यदिन कि जैसे लगे रहा जैसे के बाइक जो है वो बाहर जो है वो सक्रीन को तोड़ता हुआ आ रहा हूँ ठीक है और इस नास्ते पिर चल रहा हूँ तिक है? में जाते हैं. और जाक के इस पर हईता कर Пटर ऑद से हैं ожеई मास को दूबारा से करता है यहां पर पहरों हैं, इसके लिछन पुरिगञा म उठीक्षाभ सफ़ लेकिन राइट ना हम ऐसे shift प्रेस करके जो white अंदर वाला है इसको भी add कर देते हैं अगर अभी मैं जाकर इसको mask को click करूँ तो अब देखेंगे कि यह सारा का सारा जो bike है remove हो गया लेकिन अफकोर्स यह opposite direction में हो गया है यानि कि अगर हम इसको देखें तो यह selection जो है वो opposite direction में होगे को इसा problem नहीं है हम simple इस पर जाकर control eye को दुबाएंगे कि inverse हो जाएगा यानि कि mask छुथा हमारा आप देखें पहले हमारा mask इस तरह था यानि कि white one area select और black पर नहीं हमने जो पंट्रोल इंवर्स किया अब क्या हो गया उल्टा हो गया और यहां पर हमारा जो है वो बाइक आपको नजर आना शुरू हो गया ठीक है बाइक को तोड़ा से उपर ले जाते हैं और ऐसे करते हैं मास के अंदर जाके brush को दुबाएकर इसका जो shadow है बाइक कर अपन क्या पाओं है इसको दुबारा वापिस ले आते हैं तो होता ही है मास के अदर अगर आप black जो है वो color करेंगे तो वो चीज नजर नहीं आएगी और white करेंगे तो नजर आएगी इमेज है वो hidden होती देगी इसका फाइदा ही होता है कि अगर आप back and forth जाना चाहें इमेज के आप जा सकते हैं वरना होगा यह कि आपको किसी चीज को रब कर दें तो दुबारा वापको नजर नहीं जाएगी ठीक है इस चीज में notice करेंगे कि यहां पर white area यह नहीं किया मैंडेख्पान में दोबारा चले जाते हैं इसको कलिक कटते हैं तो देखें से सेलेक कर लिया है और यहां जाकर mask में back GEORGE को ढूबाते हैं और इसको दोबाथ है तो यह हो जाएगा ठीक है यह आप जाकर प्रेंट भी कर लेते ठीक है जुरूर मुझे फीडबेक में बताएगा अगर आपको नहीं है तो हम मास्क लेयर पर टिटोरियल कर देंगे ठीक है यह बहुत इंपॉर्टन कॉंसेप्ट है फोटोशॉप के अंदर जिससे आप बहु इसको भी आ जाता होते हैं हम ऐसे करते हैं इसको जो ब्लैक एरिया इसको ठूप और असा बड़ा कर देते हैं लाइक देस और इसके बाद हम आपस जाते तो आपको यहां पर फ्रेम से नजर आ रहा था वो नहीं आ रहा है ठीक है करके सेव भी कर देखते हैं अच्छा जी तो हमने क्या चर्दी बाइक भी बना लिया और नजर रोट से बाइर भी निकलती हुए नजर आ रहा है और यह भी हमने कंप्लीट कर दिया ठीक है अब हम ऐसे करते हैं पिक्चर पे जाते हैं और फ्राइस आइड करते हैं ठीक है और फ्राइस पे हम यहीं करेंगे कंट्रो तो हमारी office job के inverse करेंगे, हमारी जो fries हैं आपको नजर आना शुरू हो जाएंगे, similarly यही प्रॉब्म में brush करके इसको mask में यहां पर जाकर paint कीजिए, तो मुझे feedback में जरूर बताएं करेंगे, अगर आपको tutorial की जरूत है, तो हम जो है, वो इसको देख लेते हैं, tutorial को, और यहां पर हमारी selection है, वो अच्छी नहीं हुई है, तो हम यहां जाकर selection को कर लेते हैं, और इसको बेतर कर लेते हैं, और यह जो white है, इसको हम जाकर brush करकर, मास्क अगर अच्छा करेंगे, तो कि एक tutorial में लिसकस की है, तो आपको यह मस्ली जाएं, वो नजर नहीं आएंगे, तो अभी मैं करूँगा, जल्दी से इसमें text add करूँगा, और text के लिए press के button को दुबाऊँगा, और यहां पर horizontal को select करते हुए, यहां type करूँगा, no level in Lahore, ठीक है, और इसके जो font है, उसको white कर दूँगा, और font का color जाएंगे, यहां से, अच्छा सा font ले लेते हैं, उसको जाके align करते हैं, अच्छा, अभी मैं ऐसे करूँगा, और control T करके तो उसको चोटा कर देता हूँ, अभी मैंसे करूँगा, मैं जल्दी इसको fill करता हूँ, ताके जो है, हम इसको forward करें जल्दी से, क्योंकि पोस्टर में काफी चीज़ें हमने cover कर ली है, अब यहां पर और चीज़े की picture और different चीज़ें add करते हैं, उसके बाद हम जो है, यहां पर text add करेंगे और जल्दी से इसको complete करेंगे, ठीक है, जी अच्छा, तो हमने ऐसे किया है, कि हमने ठोड़ी सी और pictures add की है, और white background remove किया है, और साथ साथ हमने जो है, वो fries वारा भी add की है, और text वारा भी add की है, हम भी यह कुद आइड कर सकते हैं, इसमें मैं जल्दी set कर दी है, एक चीज़ हम यह कर लेते हैं, हम ऐसे करते हैं layers पर जाकर, I click करके, इनको select करके, one by one इनके group बना देते हैं, यहां select कर लेते हैं, इनको drag कर देते हैं, group के उपर तो यह group बन जाएगा, अब हम इनको on off कर सकते हैं, similarly, हमारा यह जो shape two है, bike है, और यह road के track है, इनको drag कर लेते हैं, group के अंदर तो इनके group बन गया, हम इनको नाम देते हैं, bike, track, ठीक है, और यह जो group पे इसको नाम देते हैं, food, ठीक हो गया, अब layer के जो अंदर layers हम को भी नाम दे सकते हैं, but जब ज़सा आपको feel करते हैं, आप देको कर सकते, और जो हमारा phone है, उस यहां पी जाके मैं इसको फून के नाम से तो यह हमें ग्रूप बना लिया, ग्रूपिंग से होता है कि आपको बहुत एक प्रोफेश्रल वे और वर्किंग होता है, तो यह काफी चीज आपके अच्छी लगती है, यहने कि आप और बनाईज लगते हैं, और आपको काम करने में बहुत असानी होती है, यह नेक्स टेम अगर आप दुबारा आसको देखना चाहिए, प्लस के बटन को दुबाते हैं, यहां पर हम एक एफेक्ट सा एड्ड करते हैं, ब्रेश पर जाते हैं, और यहां जाके हम वाइट ब्रेश लेते हुए यहांपर, फ्रुआ सा बढ़ा कर लेते हैं, मैंने कंट्रोल एस करके सेफ कर दिया, और उसके बाद मैंसे करता हूँ, यहां पर जाता हूँ अपना बॉक्स के अंदर, और यहां जाके मैं एक फ्रेम सा ड्रॉड करता हूँ, ठीक हो गया, और फ्रेम को मैं आउट लाइन देता हूँ, इसको बढ़ा कर लेते हैं, बढ़ा हो गया, और इसकी जो पैसिटी इसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ, ठीक हो गया तो मैंने एक फ्रेम भी बना लिया इसके आउटर साइट पे, और यह ट्रैक है थोड़ा सा अजीव सा लग रहा है, इसको हम ऐसे करते हैं, और आपको फील होता है कि आपको pen tool सीखना है, तो जुरूर बताएगा comments के अंदर, ताके pen tool पे टेटोरियल कर लिया रहा है, ठीक हो गया, और अब ऐसे करते हैं, थोड़ा सा मुझे फील हो रहा है कि यह जो एक design है, वो काफी side पे है, तो हम यह अब देके group बनाने का फाइदा यह हुआ हमको, यह हो गया, यह हो गया और यह group हो गया, अब इन सब तीनों को select करके, और easily इनको move भी कर सकते हैं, ठीक है, थोड़ा सा बीच में move कर लिते हैं, और ताकि यह बहुत इनके graphic designing के अंदर कोशिश ही होती है कि चीज़े online हो, weight equal लग रहो, सब sides के अंदर ऐसा न लग रहो भी जैसे के, सब चीज़ें की तरफ हो रही हैं, यह निकि अगर हम इसको यहाँ पर रखते तो जीब से लगता है, हम इसको center पर लेके जाएंगे, यहाँ पर रखिंग करेंगे तो यह side काफी empty लगेगी और सब कुछ इसी side पर होगा, इसको बीच में ले जाते हैं, और जो हमारा track है, हम इसको control T करके कोशिश करते हैं, हम इसको छोटा कर सेते हैं, with the sign, अब देखें, अब बेतर लगाएं, सेंटर में सब चीज़ें हो रही हैं और काफी बेतर लगाएं, ठीक है, तो track थोड़ा सा हम रजस्ट भी कर लेते हैं, यह चीज़ें चलती रहती हैं, of course designing के अंदर आप कभी भी satisfied feel नहीं करते हैं, आपको लगता है कि इसको बेतर बनाया जाएं, लेकिन आफकोर्स आपको इक पॉइंट पर जाकर, designing के अंदर करके इसको complete करना होता है, ठीक है तो इस तरह ट्रैंट में आदेते हैं, और यहां पॉइंट करके इसको बागा लेते हैं, ठीक है, बाइक को थोड़ असा मेरे खाल से इसको चीज़ भी कर देते हैं, जैसे रोड जा रहा है वैसा लाग जा रहा है, ठीक है, मैं ऐसे करूँगा, बाइक के पीछे एक बॉक्स बनाओंगा फूट पांडा का, ठीक है, होगी सिंपल तरीके से, सिंपल जाओंगा पन टूल के अंदर और यही कलर से रख करूँगा, और यहां जाकर एक बॉक्स बनाओगा, और लाइक डिस और मैं इसको फिल कर दूँगा, भिडिस कलर, स्टोक चैसको खतम कर दूँगा, और यह नजर नहीं आ रहा, खोशिश करते हैं, इसके जो कलर है, पैनल पे जाके से कलर थोगा सा डार्क हम ले लेते हैं, ठीक हो गया, और इसी को हम ऐसे करते हैं, कॉपी कर लेते हैं, और नीचे वाला इसको वाइट कर देते हैं, इस तरह तो वाइट नजर आएगा, बॉर्डर सा नजर आएगा, समझ लगे कि कुछ पीछे पढ़ा हुए, और हम ऐसे करते हैं कि फूट पॉइंटर को जो लोगो है, इसको कॉपी कर लेते हैं, तो रोल्टी करके मुझे करना पर रहा है चीज़ों को अगर आपको समझ नहीं आ रही तो कोई ऐसा मसला नहीं है, आप छोड़ सा प्रेक्टिस कीजिएगा, तो उसा ट्राइ कीजिएगा, तो हो जाएंगी, मुझे जल्दी करना पर रहा है क्योंकि तो इस टिटोरियल आपको बहुत ही बढ हो जाएगा, ठीक है, तो उसा कलर यहां मैच नहीं करते हैं, कलर इसके मैच ही कर लेते हैं, यह लोगों जो है वो जब उसके उपर आएगा, तो में खान से यह मैच करेगा, अच्छी यह लोगों है हमारा, और हम इसको नीचे ले जाते हैं, ट्रैक की उपर, और यह हमारा ट्रैक है, इसके वह हम, कलर जो है वो, यहां से पर कर लेते हैं, यह वाला कलर, ट्रैक करते हैं, ठीक है, तो कलर इसका चेंड हो गए, तो अब कलर बितल लग रहा है, और नजर भी आ रहा है कि पीछे, एक बॉक्स पड़ा हुआ हुआ, ठीक हो गया, इसको कंट्रोल आस कर के सेफ कर देते हैं, और अब नीचे यहां पर थोड़ा से डिजाइन सा बना देते हैं, जो अच्छा लगेगा, बहुत सिंपल तरीके से मैं बनाऊंगा, जल्दी से बनाऊंगा, तो टॉटोरियल काफी बढ़ा होता जा रहा है, ठीक है, मैं राउन करके एक शेफ बनाता ह को अधिस, इन जो पॉइंट्स हां यहां पर को मैं स्ट्रेट कर लेता हूँ, काफी तरीक गैसे बना ब्ला सीट जाएगी है मैं कि बादलों का अफ्रेक्ट करना चाहते हैं, जो यह अट कर देते हैं, ऐसे कि तॉप भी चला जाता हूं, और यह text है हमारा, जीए को मैं उपल ले जाता हूं, जो text है, इसको मैं select करके group बना देता हूं, इसको मैं टेर नाम देता हूं text का, ठीक है? जितना भी क्यूब बनाउंगा जिसका वाइफिल वाइट होगा और मैं क्यूब बना दूँगा और और मैं यहां पर बना दूँगा और यहां जाकर मैं ऑन जाकर बनाओ, ठीक है? इस तरह मैं इसको तोरए समीच्ची कर दोता हूँ. तोरा और यह हमारा बन गया cloud ठीक है इसके प्रस्टिक को फुल करें यह हमारा cloud बन गया और हम ऐसे करते cloud को सबसे नीचे ले जाते हैं यह निके text की नीचे होगा और हर चीज की नीचे होगा इस से उपर होगा ठीक है जो last हमारा colorful और हम इस cloud को यहां पर एड कर देते हैं ctrl T करके थोड़ा से चोटा कर सकते हैं और हम दूसरी साइट पर भी एड कर देते हैं इसको हम ऐसे करते हैं edit पर जाके transform कर देते हैं different direction के अंदर तक ऐसे लगे कि cloud repeat हो रहा है ऐसा ना लगे हम different opacity भी इसके थोड़ा सी कम कर देते हैं थोड़ा से लगे के जैसे कि cloud हो different you know shape के अंदर opacity के अंदर यहां पर भी add कर देते हैं score कर देते हैं तो पर designing के अंदर आपको एक चीज को repeat करें पच्छी लगती है लेकिन ज्यादा अगर repeat हो रही हो तो थोड़ा से बेतर होता है कि आप इसको opacity को थोड़ा सा कम कर दें ताके बहुत अदा concentration ना ले आपकी design के अंदर ठीक हो गया अदरवाइस आपको में मकसद होता है में मकसद हम यह दिखाना चाहते हैं बीच में वह hidden ना हो जाए ठीक है तो यहां पर एक हो प्रक्राइट कर देते हैं ठीक हो गया और लोगो जोने इसकी copy कर लेते हैं और उसको नीचे ले जाते हैं यहां पर नहीं चाहरा था कि लोग यह हमारा लोगो है ठीक है दोनों को select कर लेते हैं और इनको central line कर देते हैं ठीक हो गया और हम ऐसे करते हैं यह जो लोगों है इसके जो color है इसको remove कर देते हैं तो हमारे पास की लोगो जो है वो इस तरह नजर आना शुरू हो जाएगा ठीक है थोड़ी से बॉर्डर लाइन में जीप सी लग रही है लेकिन हम ऐसे कटते हैं इस पर जाते हैं और यहां जाकर जो बॉर्डर है इसको हम पेंड कर देते हैं और भी तरीके होता है कॉफी लेकिन यह सिंपल है सबसे सिंपल है और हमने यह क्या कर दिया है यहां पर भी लोग नजर आ रहा है नीचे और हमारा जो है वो क्राउड भी आगे हैं इसके अलावा हमले पिक्चर भी आगी हैं में बूचेंज करना चाहें चाहें चीज़ों को तो हम चोटा बड़ा भी कर सकते हैं तो मैं इसको सेफ करता हूँ और मुझे जरूर बताएगा कि कौन सी चीज़ें आपको मश्किल लगी हैं और कौन सी चीज़ें आप चाहते हैं कि मैं रेपीट करूं और किन-किन सब्जेक्ट्स पे हम सेपरेट जो हैं हम अफना चैटोरियल बनाएं चलें अभी मैं इसे स्टॉप करता हूँ और फिर आपको नेक्स ट्रेटोरियू मेरेंगे तिल न मैं ख्याल रट लिगा बाए